नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमांशु छाबड़ा और आप देख रहे हैं ajayastromoneyguru। बात करेंगे चने की वर्तमान रबी सीजन के लिए 18 नवंबर तक देश में दलहन की बुआई पिछले वर्ष के इसी समान अवधि के छिहत्तर लाख उन्नीस हज़ार हेक्टेयर के मुकाबले छिहत्तर लाख बारह हज़ार हेक्टेयर में हुई, जिसमें चना की बुआई बावन लाख पंद्रह हज़ार हेक्टेयर के मुकाबले बढ़कर तिरपन लाख अड़सठ हज़ार हेक्टेयर में हुई है। एवं देश में लगातार बुआई का काम तेजी से चल रहा है, लेकिन आंध्र के रायलसीमा क्षेत्र में भारी वर्षा से कुछ जिलों में बुआई किए गए चने की फसल को नुकसान पहुंचा है, लेकिन बकाया स्टॉक अधिक होने से तेजी नहीं आ रही। पिछले सप्ताह उत्पादक केंद्रों पर चना बुआई में तेजी आने के साथ कुल बुआई पिछले वर्ष के मुकाबले अधिक होने एवं देश में पर्याप्त मात्रा में स्टॉक होने से मिलर्स आवश्यकता अनुसार खरीदी कर रहे हैं, जिससे पिछले सप्ताह मूल्यों में 50 से 100 रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट हुई, जिससे बाजार में चर्चा है कि नाफेड महाराष्ट्र में 2020 चना की टेंडर बिक्री बंद कर रहा है, लेकिन अभी तक आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की गई, जिससे तमिलनाडु सिविल सप्लाई विभाग द्वारा चना दाल के लिए टेंडर जारी किए जाने के बावजूद तेजी का ब्रेक लगा है। आंध्र के गुंटकल और उसी के साथ ही जम्मल मडुगु लाइन का जे जे क्वालिटी अगर रोड डिलीवरी की बात करें तो बावन सौ रुपये के मूल्य पर व्यापार हुआ तथा ओंगोल में जे जे क्वालिटी का जो है वो चार हज़ार आठ सौ पचास, कोक टू काबुली पैंसठ सौ, डॉलर चना आठ हज़ार तथा हैदराबाद में पाँच हज़ार रुपये एवं मुंबई बंदरगाह पर तंजानिया का चना चार हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये और रूस का काबुली सैंतालीस सौ से लेकर चार हज़ार आठ सौ पचास, सूडान का काबुली इक्यावन सौ रुपये, नया जो है वो बावन सौ पचास रुपये। दिल्ली में पिछले सप्ताह एक सौ पच्चीस एक सौ तीस मोटर की आवक पर राजस्थान का चना बावन सौ पिचहत्तर, मध्य प्रदेश का पाँच हज़ार एक सौ पिचहत्तर रुपये के मूल्य पर यह व्यापार हुआ है। सोलापुर में अनागिरी जो है वो पाँच हज़ार एक सौ पचास से लेकर पाँच हज़ार तीन सौ पचास, लातूर में अनागिरी व विजय जो है वो अड़तालीस सौ से लेकर पाँच हज़ार के बीच, अकोला, अमरावती, वाशिम, बुल्डाना लाइन में सादा चना जो है सैंतालीस सौ से लेकर अड़तालीस सौ रुपये लोकल लूज। और उसी के साथ अगर अकोला की बात करें तो अकोला में पाँच हज़ार एक सौ पचास रुपये तथा कर्नाटक के कुलबुर्गी में चार हज़ार आठ सौ से लेकर चार हज़ार आठ सौ पचास रुपये के मूल्य पर व्यापार हुआ है। राजस्थान की लोकल मंडियों में चार हज़ार पाँच सौ से लेकर चार हज़ार आठ सौ रुपये और उसी के साथ ही बीकानेर में उनचास सौ से लेकर पाँच हज़ार, जयपुर में बावन सौ से लेकर बावन सौ पचास और चना दाल की अगर बात करें तो हम उनसठ सौ पच्चीस से लेके उनसठ सौ पचास रुपये के बीच में ये जयपुर में व्यापार हुआ। मध्य प्रदेश में नीमच, उज्जैन, दमोह, जबलपुर, पिपरिया, अशोकनगर लाइनों में पैंतालीस सौ से लेकर अड़तालीस सौ रुपये के बीच में, काबुली में जो है चौरासी सौ से लेकर अट्ठासी सौ के बीच, इंदौर में देसी जो है वो चना पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच हज़ार पचास से लेके इक्यावन सौ के बीच में हुआ है और डॉलर चना जो है वो पिचासी सौ से लेके तिरानवे सौ के बीच में हुआ है। काबुली में बयालीस से लेके चौवालीस काउंट जो है वो तिरानवे सौ रुपये और चौवालीस से छियालीस काउंट इक्यावन सौ पचास रुपये, अट्ठावन से साठ काउंट। आपको बता दें कि करीब अट्ठासी सौ से ज़्यादा के हुए हैं और साठ से बासठ काउंट जो है अट्ठासी सौ पचास, बासठ से चौंसठ काउंट जो है सतासी सौ पचास, चौंसठ से छियासठ काउंट छियासी सौ पचास मूल्य के ऊपर जो है व्यापार हुआ है। और इसी के साथ ही आपको बता दें कहीं ना कहीं जो चना बुआई में वृद्धि हुई है उससे आपने देख लिया कि मार्केट में किस तरह के उछाल और देखने को मिले हैं आपको। कहीं ना कहीं आपको सबके ही हमने बताया कि मार्केट में किस तरह का व्यापार हुआ है। इसी के साथ ही आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए हमारे साथ हमारा ये चैनल ajayastromoneyguru और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।